Hello captains of armband, आज हम लोग ले आए हैं आपका voted and most awaited show lineup predicted 11 ISL clubs के लिए। एंड पहला वीडियो है about the most awaited team Manolo Marquez की FC Goa, जिसने इस बार ट्रांसफर मार्केट में भौकाल मचा दिया था। एंड इसका थोड़ा सा थोड़ा सा अंदाजा हमें पहले ही मिल चुका था जब Manolo Marquez हमारे शो में आए थे। और Manolo Marquez का जो पॉडकास्ट था उसका लिंक मैंने दे दिया है, प्लीज चेक कर लेना, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। जानता हूं भाई और नहीं बकूंगा, बिल्कुल टाइम नहीं लूंगा, चले आते हैं स्ट्रेट वीडियो में एंड होपफुली आप लोगों को ये अच्छा लगेगा। हमें Goalkeeper पोजीशन में देखने को मिलेंगे इंडिया का जो पहला वर्ल्ड कप साइड था, the under 17 world cup side, उस टीम के वर्ल्ड कपर धीरज सिंह को टीम का Goalkeeper के पोजीशन में कमान संभालते हुए और उनको पार्टनर करेंगे 384 प्रोफेशनल मैचेस खेला हुआ इंडिया में one of the most experienced foreigners, और कोई नहीं, मैं बोल रहा हूँ ओडेयोना इंडिया का नाम, जो पिछले साल तक हैदराबाद में थे और इस साल वो चले आए हैं टू FC Goa उनके कोच Manolo Marquez के साथ। और उनको पार्टनर करेंगे इंडियन फुटबॉल के वॉल, इंडियन फुटबॉल के legend none other than mister Sandesh Jhingan. और भाई तो अब दो लोकल प्लेयर्स का नाम मैं लूंगा, so please get your hypes up, क्योंकि लेफ्ट बैक पोजीशन में हमें मारगांव में बॉर्न हुए player that is none other than Xavier Gama को देखने को मिल जाएगा। The attacking left full back इस टीम का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएंगे और उन उन्हीं का ही ऑपोजिट जो पोजीशन है राइट बैक, उसमें हमें देखने को मिलेंगे another local boy Seriton Fernandes, जो इस साल शायद वाइस कैप्टन का रोल भी हमें निभाते हुए देख सकते हैं। तो और मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, चले आऊंगा स्ट्रेट टू द मिडफील्ड जो आप लोग हाइप्ड हो सुनने के लिए। बट अगेन मैंने मिडफील्ड को दो पार्ट्स में भाग किया है, एक है द डिफेंसिव मिडफील्ड जहां पे डीपर मिडफील्ड में एक सीडीएम और एक डीएलपी देखने को मिल जाए है। सो सीडीएम पोजीशन में हमें देखने को मिलेंगे टू टाइम्स ए लीग मतलब Australian league champion Paulo Retre, जो इसी साल इंडियन फुटबॉल में अपना पैर जमा रहे हैं। एंड अलोंग विथ हिम और एक नया ट्रांसफर, इंडियन फुटबॉल में जाना पहचाना नाम that is Rainier Fernandes, वो चले आए हैं अपने नए क्लब में टू हिज लोकल क्लब और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है उनका राइज देखना। बट अगेन अटैकिंग मिडफील्ड के पोजीशन में अब क्या होगा, बिल्कुल वेट ना करो, मैं आ रहा हूँ with all the names. Left wing position में इंडियन फुटबॉल में पिछले साल का one of the rising foreign stars that is none other than Noah Sadaoui, जिनके पास में हमें देखने को मिलेंगे इस टीम के captain in the CAM position Brandon Fernandes. So Brandon Fernandes का रोल होगा to play in the central attacking midfielder position और इंजरी के बाद लौट आए हैं, but FC Goa fans are ready to see him play. और अब चले आते हैं to the right wing position, Indian football के legend the man himself ओवर हंड्रेड मैचेस खेला हुआ सिर्फ ISL में उदांता सिंह। उदांता सिंह इस बार बेंगलुरु से चले आया है to FC Goa. This I League, ISL, Intercontinental Cup से शुरू करके साफ कप जीता हुआ प्लेयर इस साल अपना पैर जमा रहेंगे in the for the Gods और उनके ऊपर नजर रखना because it is his place for redemption. और स्ट्राइकर पोजीशन में coming straight from Andorra, that is none other than Carlos Martinez. Gerard Pique के क्लब एफसी एंडोरा से इंडिया तक का सफर तो बहुत इंटरेस्टिंग हुआ होगा उनके लिए, बट कितना इंटरेस्टिंग उनका फुटबॉल करियर इंडिया में होता है वो तो सिर्फ टाइम बताएगा। सो, ये है हमारा predicted lineup 11 और fc goa. इस चीज को दिमाग में रखते हुए कि Manolo Marquez अपने पिछले साल वाले 4-2-3-1 फॉर्मेशन को इस साल भी बरकरार रखते हैं इन हिज न्यू क्लब। आशा करता हूँ आपको आज का शो अच्छा लगा होगा और इसी अंदाज में मैं और एक चीज बोलना चाहूंगा, कमेंट सेक्शन में आप लिख दो किस टीम का वीडियो आप नेक्स्ट देखना चाहोगे and hopefully your team will be the next team. And also इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड ऑल्सो अगर पॉसिबल हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स या फैमिली के ग्रुप में शेयर करना ताकि इंडियन फुटबॉल का कंटेंट हर घर तक जा पाए।